नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। यहां आप सभी के साथ डिस्कस करने वाला हूं Infosys, TCS या Wipro, इन तीन IT stocks में कौन सा बेस्ट है, कहां पे पैसा लगाया जा सकता है, कहां पे आपको थोड़ा सा सावधान रहना चाहिए, क्या IT में पैसा बनेगा या फिर ये जो उछाल है इसको सेलिंग प्रेशर के रूप में, सेलिंग के हिसाब से आपको अपॉर्चुनिटी के रूप में देखना चाहिए। सारी चीजों को सिंपल सरल भाषा में डिस्कस करने की कोशिश करता हूं, जितनी चीजें दिख रही हैं उनको समझाने की कोशिश करता हूं। देखिए, ये जो शुरुआत हुई है ना 2024 की, पहला महीना ऑलमोस्ट जाने वाला है जनवरी का। यहाँ पे एक चीज मुझे क्लियरली दिख रही है, जो दो साल से अंडर परफॉर्म कर रहे थे ना, वो चलना शुरू हुआ है। चाहे आप IT ले लो, चाहे आप टेक्सटाइल ले लो, आप केमिकल भी ले सकते हो, ये तीन के तीन सेक्टर में एक उम्मीद दिख रही है इस समय। लेकिन ये बहुत ही अर्ली होगा कहना कि ग्रोथ आएगी। अगर आप बात करें रिजल्ट्स की, तो रिजल्ट्स में कुछ तोड़फोड़ नहीं हुआ है। रिजल्ट्स में न्यूट्रल था, बाजार एक्सपेक्ट कर रहा था कि खराब रहेगा, लेकिन खराब नहीं रहा, यही अच्छी चीज थी। लेकिन कमेंट्री, गाइडेंस, आउटलुक कुछ खास बदला नहीं है अभी तक। तो क्या करना चाहिए, अब इस पे आता हूं। पहले मैं आपको बता दूं, IT stocks लंबे समय से भारतीय बाजार में निवेशकों का पैसा बनाकर देते रहे हैं और आगे भी देते रहेंगे। हालांकि इन स्टॉक्स में कहीं ना कहीं अभी बीते दो सालों में एक अंडर परफॉर्मेंस दिखी है as compare to the market. बाजार से कंपेयर करोगे तो IT stocks ने अंडर परफॉर्म करा है, ये एक सच्चाई है। लेकिन अगर आपकी Portfolio विदाउट IT चल रही है तो वो गलत है। आपकी Portfolio, Portfolio का मतलब ही है डाइवर्सिफिकेशन। आपकी Portfolio में IT होना चाहिए, फार्मा होना चाहिए, एफएमसीजी होना चाहिए, इनफैक्ट अब तो एफएमईजी भी होना चाहिए, और आपकी Portfolio पूरी की पूरी वेल मैनेज्ड होनी चाहिए। सबका वेटेज आपकी Portfolio में इक्वल होना चाहिए। ये सबसे ज्यादा नेसेसरी चीज है, सबसे ज्यादा जरूरी चीज है, और होप आप लोग ये चीजें समझ गए होंगे। अब आपकी Portfolio में इक्वल है सब कुछ, वेल मैनेज्ड है, बहुत बढ़िया है। अब आगे कौन सा शेयर कितनी वेटेज देनी चाहिए, कहां पे निवेश किया जा सकता है, इसको समझते हैं। देखिए, अगर मैं मानूं इन्वेस्टर्स की, बड़े फंड्स की, तो वो फोकस करते हैं सबसे ज्यादा वेटेज के मामले में Infosys पे। इसके दो बड़े कारण हैं। पहला कारण तो ये है कि निफ्टी की बात करूं तो निफ्टी में भी सबसे ज्यादा वेटेज IT में Infosys का है, then TCS का है। तो आपको Infosys में वेटेज अपना as compare to other IT stocks थोड़ा ज्यादा रखना है। जब भी IT में रैली आएगी तो TCS, Wipro, HCL Tech, Tech Mahindra, इन चारों को आउट परफॉर्म करेगा Infosys, हमेशा याद रखना। और मंदी आएगी तो इन चारों से थोड़ा कम गिरेगा Infosys। एग्जाम्पल अगर आप कहो तो वो भी है। अगर आप देखो तो Infosys ने साढ़े उन्नीस सौ का हाई लगाया था और नीचे आया ऑलमोस्ट बारह सौ, साढ़े बारह सौ रुपए तक, ठीक है जी, जो कि हो जाता है ऑलमोस्ट तीस परसेंट के समथिंग, तीस पैंतीस परसेंट, बहुत ही बड़ी गिरावट मानूंगा मैं इसे। IT normally पच्चीस परसेंट रिट्रेस करता है और फिर ऊपर चल देता है बीस पच्चीस परसेंट। TCS की बात की जाए तो चार हजार का हाई लगा था और ये भी आपके लिए तीस इकतीस परसेंट के करीब टूटा, तीन हजार के लो तक गया। Wipro ने पचास परसेंट तक की गिरावट दिखाई थी क्योंकि साढ़े छह सौ, साढ़े सात सौ, सात सौ के करीब का हाई लगा था और नीचे आपके लिए तीन सौ तीस, तीन सौ चालीस तक एक आया, तो इसमें ज्यादा बड़ी गिरावट हुई। HCL Tech एक आउट परफॉर्मर रहा है, उसकी बात ही नहीं करूंगा मैं इस समय, क्योंकि वो साढ़े तेरह सौ से नौ सौ अस्सी या हजार रुपए तक आया था, तीस पैंतीस परसेंट वहां भी गिरावट आई थी, लेकिन वो सबसे पहले रिकवर कर गया। टेक महिंद्रा सत्रह सौ अठारह सौ का हाई लगाने के बाद आपके लिए ऑलमोस्ट नीचे आ गया, नौ सौ रुपए तक आया, तो सबसे कम Infosys ही गिरा, ठीक है जी। और अब वापस तेजी की तरफ जा रहा है। तो अभी आप देखो TCS आपका पैंतीस सौ अड़तीस सौ, एग्जैक्टली मैं आपको बताता हूँ TCS कहाँ पे खड़ा है, अड़तीस सौ हो गया। TCS ने तो काफी कवर कर दी अपनी जर्नी की, क्योंकि सबसे बड़ी कंपनी है तो वो कहीं ना कहीं मार्केट को लीड करती हुई दिख रही है इस समय करंटली। बट Infosys सोलह सौ सत्तर हो गया है, साढ़े उन्नीस सौ के करीब का इसका हाई है, तो अगर टूटेगा फ्रेश हाई तो Infosys जरूर लीड करेगा। तो यहां ये पूरी की पूरी जर्नी मैंने आपके साथ शेयर करी IT Stocks की बीते दो ढाई सालों की, अपने हाई से लेकर लो तक और अभी वापस रिकवरी में। तो अगर कोई बंदा फ्रेश निवेश करना चाहता है तो पहली priority Infosys, then safety purpose से TCS, then HCL Tech, Tech Mahindra, Wipro. Wipro को आप ऊपर भी ला सकते हो क्योंकि Wipro अभी बहुत सस्ते दाम पे मिल रहा है। बाकी के IT Stocks में थोड़ी बहुत कवरिंग आई भी है बट Wipro में नहीं आई। टेक महिंद्रा के नंबर्स भी मार्केट ने बिल्कुल भी पसंद नहीं करे तो वो ज्यादा टूट भी गया है, तो इसलिए Wipro थोड़ा ऊपर ला सकते हो आप, ये आपका होना चाहिए। बट अगर आपकी Portfolio पूरी केवल और केवल IT में है, गलत है, डाइवर्सिफाई करो। सेक्टर में जाना है आप इंफ्रा में जा सकते हो, आप फार्मा में जा सकते हो, आप केमिकल में पिक्स कर सकते हो, सब जगह बांटो अपने पैसे को। जितना डाइवर्सिफाइड रहोगे इस साल तो स्पेशली उतना अच्छा रहेगा आपके लिए। आपको पता ही नहीं चलेगा कब कौन सा सेक्टर चलेगा, आपको पता ही नहीं चलेगा कब कौन सा टूटेगा। रेलवे, टेक्सटाइल, बहुत सेक्टर है मार्केट में, थोड़ा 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 सब जगह बांट दो, बेस्ट रहेगा मैनेजमेंट के हिसाब से। तो ये मेरी तरफ से आपके लिए एक वीडियो थी, होप आपको सारी जानकारी समझ में आई होगी। Thank you so much for watching this video, have a great day guys.